तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या है Redux और क्यों हम लोग इस्तेमाल करना चाहेंगे Redux जैसी लाइब्रेरी को तो Redux के बारे में सबसे पहले बताने से पहले मैं आपको यह बता दूँ कि क्या problem solve करता है अगर हमारे पास कुछ इस तरह का application structure है जहां पर हमारे पास app.js यहां पर है और फिर बहुत सारे components कुछ इस तरह से हमें देखने को मिलते हैं अब हो सकता है component 10 के अंदर या component 14 के अंदर या component 8 के अंदर मुझे एक particular state को इस्तेमाल करने की सरूरत पढ़ जाती है ऐसा होगा तो मैं क्या करूँगा मैं prop drilling करूँगा मैं सारी की सारी state को app.js के अंदर ले आऊँगा और उसके बाद अगर मुझे component 17 तक कोई भी data भेजना है या function भेजना है तो मैं यहां से travel कराता है वो उसको भेजना पहले component 2 को as prop दूँगा फिर component 2 component 8 को as prop देगा फिर 8 15 क 16 17 को देगा यह development में बहुत जादा pain तो लेकर आएगी आएगी उसी के साथ साथ जो application का management हो बहुत खराब हो जाएगा इस problem को solve करने के लिए हमने context API नाम की एक चीज देगी थी but हमारे पास एक Redux नाम की library है जो कि state manage करने में हमारी मुदत करती है तो state management का एक custom solution एक external library solution है हम हम लोग क्या करते है आपर Redux store बनाते है जिसके अंदर सारी की सारी application की state रहती है और जिसको जब चाहिए हो जो भी data वो Redux store से request करके मगा सकता है ठीक है तो यह basic idea है Redux का अब यहापर हम कुछ terminologies देखेंगे why Redux देखेंगे कि क्यों use करे Redux तो जब application का size बढ़ा हो जाता है तब क्या होता है कि it becomes difficult for the user to manage its state ठीक है application की state जो है वो user को दिक्कत होती है manage करने में जैसे कि मैंने भी आप लोग को बताया है Redux क्या करेगा इस problem को solve करेगा एक global object बना कर जो कोई भी component चाहिए वो कितना ही deep Q ना हो hierarchy में वो use कर सकता है store को ठीक है testing असान हो जाती है और पूर एक अच्छा reason है ठीक है अब दो terminologies के बारे में बात करूंगा actions और reducers और इसके बाद एक analogy बताऊंगा बड़ी मज़ेदार आप भी को गया है और मज़ा ही आगया ऐसी analogy बताऊंगा तो सबसे पहले action and reducers को मैं आप लोगों को थोड़ा सा theory बता देतो actions and reducers के और उसके Hello i notebook नाम की एक application बना रहे है जिसमें बहुत सारे notes है और कौन-कौन से notes के user के corresponding है यह मुझे change करना है यानि कि एक particular user के corresponding अगर 4 notes है तो मुझे उन 4 notes को 5 notes करना है यानि कि मुझे notes को change करना है तो मैं क्या करूंगा एक action यहाँ पर लेकर आओंगा add note उस action कराओंगा add note और मैं एक नया add करके note अपना notes array को change कर दूँगा ठीक है similarly मैं delete note time का action भी पुकार सकता हूँ एक action initiate कर सकता हूँ और ऐसा करने से क्या होगा कि जो मेरा note है जो भी particular note मैं delete करना चाहता हूँ वो मैं delete कर पाँगा ठीक है अब हम लोग बात करेंगे आपर reducer की कि यह reducer क्या होता है तो action तो आपको बता चल गया कि कोई भी अगर मुझे काम करना है इसे add करना है note को delete करना है note को यह फिर update भी करना है note को तो भी मैं action जो है action को as update और state को change करवा सकता हूँ और यह चीज़े मैं आगे बताऊंगा आपको अब यह अच्छे से समझ में नहीं आएंगे सिफ theory सुनकर बस action का मतलब पर समझ लो कि कोई भी क्रिया ठीक है कोई भी एक ऐसी क्रिया जो कि मेरे application की state को बदलेगी ठीक है अब यहाँ पर देखो reducer क्या होता है reducer एक function होता है जो determine करता है कि कि किस तरह से change होगी application की state for example अगर मैं एक note को add कर रहा हूँ तो वो जो particular note है वो मेरे कौन स state variable को change करेगा मेरे notes array को change करेगा तो यह चीज जो है reducer function करता है कि तरह से change करेगा क्या नई state होगी मेरी यह सारी की सारी छीजे है कौन determine करेगा यह reducer function determine करेगा ठीक है यह reducer function return करता है नई state और यह store को बताता है कि क्या करना है किस तरह से करना है ठीक है it uses the action it receives to determine this change ठीक है तो यह क्या करता है action को लेता है यह से update notice ने लिया क्या चीज़ update करनी है वो लिया और इसके बाद यह function नन होता है और आपकी state को change करता है तो अगर आप यह diagram देखें आपर तो आपको बता चलेगा यह आपका view है या यह आपका UI है UI क्या करेगा एक action को dispatch करेगा reducer को ठीक है और reducer क्या करेगा reducer store में जो मेरा state variable है उसको change कर देगा और यह जो store है यह view से already connected है तो जो भी change होंगे store में वो यहाँ पर view पर automatically reflect हो जाएंगे इसका practical भी हम लोग देखेंगे लेकिन जैसे कि मैंने आप लोगों से वादा किया था एक बहुत ही मज़ितार analogy actions और reducers की ठीक है सुनना द्यान से मज़ा आएगा आप लोगो भी मालो यह बच्चा है ठीक है यह बच्चा है और अब आपको बताए कि जो ममी बाबा होते हैं वो जब बच्चा चोटा होते है तो वे करते हैं जो बच्चा बोलता है बच्चा बोलता है कि मुझे टौफी दिला दू तो ममी बाबा दिला देते हैं बच्चा है चोटा ठीक है कितना क्यूट है यह वाला तो समझ रहे हो तो क्या होगा कि एक बच्चा कुछ भी बोलेगा तो मम्मी बाबा को बात माननी पड़ेगा तो यहां पर जो बच्चा है उसको आप यू आई की तरह समझ लो ठीक है यह बताएगा कि मुझे क्या एक action initiate करना पड़ेगा अब मम्मी बाबा दोनों busy है अभी देखो इतनी मुश्किल से शायद lunch break पर मिले हैं खाना खाने के लिए भी तो दोनों अपने अपने काम में busy है ठीक है तो यह क्या करेंगे यह खुद जाकर नहीं लाएंगे बाड़ बच्चे के लिए यह करेंगे क्या एक action create करेंगे तो इनको मैं action creator भी कह सकता हूँ यह action creator है यह action create करेंगे यह एक whatsapp message type करेंगे bring ठीक है एक message type करेंगे whatsapp पर जिसका type होगा bring और payload होगा one ball plus bat ठीक है यानि कि bat ball ला दो और क्या करो ला दो यानि कि type is bring तो अगर type sell होता तो हो सकता है कि यह बेचने को कहते हो समझ रहो आप लोग अगर type होता order तो शायद online order करने को कहरें लेकिन यह कहरें bring यानि कि market से लेकर आना है ठीक है और payload क्या है यानि कि क्या लाना है one ball plus one bat तो यह action इन्होंने whatsapp से dispatch कर दिया कि इसको शंकर डो को शंकर डो को होना है शंकर डो है care taker इस बच्चे का जो कि इस दोनों busy है तब जो भी इसको चाहिए होता है खाना पीना उटना बैठना हो सब लागे देता है इसको ठीक है तो शंकर डो भाईया क्या करेंगे शंकर डो रिड्यूसर है शंकर डो भाईया actual में काम करेंगे actual में जाएंगे market bad ball देखेंगे अच्छा कौन सा मजबूत है कि नहीं है warranty में कि नहीं है बच्चा खेल भी भाएगा कि नहीं है नहीं कि बच्चे का size जो है वह आदा food भी नहीं और जो है बैट आगया धाई-fit का वह भी गलत है ठीक है तो छोटा बैट चाहिए बच्चे के size का तो वह सब चीज़े देगे शंकर डो भाईया ठीक है और श जो हमारा reducer था जिसने actual में काम किया जिसने actual में state को change किया यानि कि इस बच्चे की state पहले थी बिना बैट के अब इसको बैट दे दिया वो कौन था हमारा reducer शंकर डो ठीक है और इन्होंने क्या किया action creator ने action को dispatch किया किसके थ्रू किया whatsapp के थ्रू whatsapp कर दिया शंकर डो को कि भाई इसको बैट लाकर दो ये message टाइप करके इसको whatsapp पे दे दिया और शंकर डो भाई है इसको बच्चे को बैट लाकर दे देंगे तो I hope कि आपको समझ में आगया action क्या होता है और reducer क्या होता है और action creator क्या होता है लेकिन जब तक हम लोग एक application नहीं बनाएंगे अगर आप लोग ने अभी तक इस playlist को access नहीं है इसको जरूर access करें और उसी के साथ यहाँ करके bookmark करें इस playlist को यहाँ करके save करें अभी के लिए इस वीडियो में इतने है guys thank you so much guys for watching this video and I will see you next time करें